हाँ वो आ गया, जिसका बेसब्री से इंतजार कर रहे थे वो आ गया है। अब आप सोच रहे होंगे भैया ऐसी क्या चीज़ है जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। आप सोच रहे थे कि भाई सामना ने, जो कि भैया शिवसेना का मुखपत्र है, उसने आखिर कैसे नहीं भैया इस विषय पे नहीं लिखा, कैसे भैया उनका मुंबई पुलिस का एक भैया पुलिस वाला इतना बदनाम है, इतनी गलत चीजें कर रहा था और इसके ऊपर ये लिखते नहीं है। क्योंकि हमने तो यही देखा है भैया सामना तो सच बोलता है, सत्य बोलता है, सामना तो भैया सही पे बोलता है और गलत के खिलाफ लिखता है, है ना। यही तो आज तक ये बोलता है sanjay raut जी। तो sanjay raut जी क्या लिखते हैं जरा सुनो। ये आपको बोल रहे हैं कि यहाँ पे जो गिरफ्तार किया गया है बहुत गलत किया गया है। यहाँ पे मुंबई पुलिस सक्षम थी मनसुख हिरेन के केस को सॉल्व करने के लिए, और इसमें भैया sachin vaze जी को तो जबरदस्ती एनआईए फंसा रही है, सेंट्रल एजेंसी फंसा रही है, क्योंकि sachin vaze ने अर्नब गोस्वामी को गिरफ्तार किया था अन्वय नाइक के केस में। अरे वाह, 2018 के अन्वय नाइक के केस में स-, sachin vaze ने गिरफ्तार किया था और उस स्कॉर्पियो में किया था जो मनसुख हिरेन की स्कॉर्पियो, जिसकी भैया चोरी की रिपोर्ट करवाते हैं मनसुख हिरेन जी से, उसको भैया धमका के, और उसके बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। वही स्कॉर्पियो जो अंबानी के घर के बाहर थी, उस स्कॉर्पियो से जाके गिरफ्तार करते हैं। और इसके ऊपर sanjay raut जी कह रहे हैं कि बीजेपी सेंट्रल गवर्नमेंट वेंडेटा निकाल रही है, एनआईए वेंडेटा निकाल रही है। मेरे को समझ में नहीं आया, मतलब हो सकता है मेरे को ज्ञान कम हो या इनको ज्ञान ज़्यादा हो, बट मेरे को ये लॉजिक नहीं समझ में आया कि ये किस तरह का वेंडेटा होता है। तो ये वेंडेटा तो होना चाहिए, फिर तो हर किसी में यही वेंडेटा होना चाहिए। मैं तो ये यही अपेक्षा कर रहा हूं कि अगर आप वेंडेटा के दम पे ही अगर जस्टिस दोगे तो ये वेंडेटा ही होना चाहिए। फिर तो आप वैसे अगर जस्टिस नहीं दोगे तो वेंडेटा अच्छा है ना। तो यानी कि यहाँ पे sanjay raut जी इसलिए रो रहे हैं कि भाई जस्टिस क्यों दिया जा रहा है, जस्टिस क्यों दे रहे हो, ये जस्टिस वेंडेटा है। sanjay raut जी चीख चीख के कह रहे हैं कि अरे ये जो बीजेपी सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट जस्टिस दिलवा रही है भारत की जनता को, ये एक वेंडेटा है। <laughs> मेरे को तो हंसी आ रही है कि ये कैसे भैया बेशर्मी से डिफेंड कर रहे हैं sanjay raut को, कि कैसे बेशर्मी से। बाकी तो भैया इसमें कोई बात ही नहीं रह जाती, क्योंकि sanjay raut वे व्यक्ति है जो ये कह देते हैं मैं नंगा हूं, और जो ये कह देते हैं सुशांत सिंह राजपूत बाइपोलर था, उन्होंने सुसाइड ही की है, ये मर्डर नहीं है। इस व्यक्ति से और क्या अपेक्षा की जा सकती है जो रिया चक्रवर्ती का साथ देते हैं, जो बोलते हैं रिया सही है और सुशांत गलत था। इस व्यक्ति से और क्या अपेक्षा की जा सकती है जो महेश भट्ट जैसे लोगों का साथ देते हैं, और महेश भट्ट जैसे व्यक्ति से क्या अपेक्षा की जा सकती है जो ये बोलता है सुशांत भैया पागल था और मैं इस उम्र में भी, मतलब इतना बौखलाने के बाद भी अपने आप को सही बता रहे हैं। तो अब आप इस चीज को समझ जाओ कि क्या अपेक्षा की जा सकती है। तो यहाँ पे sanjay raut जी जब ये लिख रहे हैं अपने सामना के मुखपत्र में, तो इनका एजेंडा आप समझो बहुत क्लियरली कि यहां पे ये अभी भी बेशर्मी से ये सोच रहे हैं कि कैसे तैसे करके केस को मोड़ दे, और मीडिया जो है, अब देखना भी मीडिया को खरीदने का भी चालू होएगा कि भैया यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो भैया एजेंडा चला रही है, वो इनको भैया तोड़ने के लिए sachin vaze यहाँ पे गलत नहीं है।
Sachin Vaze जी बिल्कुल ठीक है। तो आप इस चीज को समझो कि महाराष्ट्र में, मुंबई में जो गुंडागर्दी फैल चुकी है ना, और ये सामना जैसे तो मैं बोल रहा हूं, इसको तो बैन कर देना चाहिए, ऐसे मुखपत्र निकलने नहीं चाहिए। क्यों भैया इसको भैया दे रखा है पब्लिकेशंस का राइट? इसको सबसे पहले बैन करो। जो भाई गलत चीज के खिलाफ लिख नहीं सकता और अपने एजेंडा चला रहा है, ऐसे तो सबसे पहले बैन होने चाहिए। जब ये मुंबई पुलिस निकल निकल के गिरफ्तार करती है लोगों को कि जब वो अपनी बात Twitter पे लिख देते हैं, तो आप जैसा भैया ये पब्लिकेशन चल कैसे रहा है? तो ये तो सबसे पहले बैन हो जाना चाहिए, क्योंकि ये जिस तरीके की बातें कर रहा है, Sachin Vaze के गलत कृत्यों को भी ये सही ठहरा रहा है, तो ये बहुत ही शर्म की बात है। तो आप बिल्कुल, मैं तो ये कहूंगा कि आप ये एक मुहिम छेड़ दो कि बैन सामना, इसको भैया बैन कर देना चाहिए सरकार को कि आखिर ये कैसे चल रहा है मुखपत्र शिवसेना का, ये तो सबसे पहले बैन हो जाना चाहिए। I hope कि आप भैया इस मुहिम को भैया चालू कर दोगे, क्योंकि आप चालू करोगे तो पूरी इंडिया आपके साथ। तो अगर आप चालू करोगे तो ये बदलाव भी आएगा। इस वीडियो में इतना ही है। इसको लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, है ना, वो सबसे ज़रूरी है। वीडियो की जो वैल्यू है वो तभी है जब आप इसको शेयर करोगे। और आप मेरे को Facebook, Twitter, Insta पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ मुझसे जुड़ सकते हो। ओ एस के डी मेरा यूज़र नेम है, बाकी Facebook का जो आपको नीचे साइड में दिख जाएगा। जय हिंद।